मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल पहुँचे, जहाँ जम्बूरी मैदान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज बीजेपी द्वारा आयोजित कार्यकर्ता महाकुंभ कार्यक्रम का संबोधित किया। पीएम मोदी सुबह सबसे पहले भोपाल पहुँचे और वहाँ से रोड शो करते हुए जम्बूरी मैदान पहुँचे। इस दौरान पीएम मोदी खुली जीप में सवार होकर कार्यक्रम स्थल के मंच पर पहुँचे। पीएम के साथ जीप में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी मौजूद थे। डेढ़ महीने में पीएम मोदी का यह तीसरा मध्य प्रदेश का दौरा था। पार्टी ने दावा किया था कि इस महाकुंभ में करीब 10 लाख पार्टी कार्यकर्ता शामिल होंगे। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में विपक्ष पर जमकर निशाना साधा और कहा कि अगर फिर कांग्रेस को MP में मौका मिलता है तो इस बार बीमारू राज्य बना देगी। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस को जंग लोहा बताया।
भाइयों बहनों, मैं जरा एक सवाल पूछता हूं आपको। मैं कहता हूं जहां जहां कांग्रेस गई है उस राज्य को बर्बाद कर दिया है। क्या आपको लगता है मध्य प्रदेश को भी यही करेंगे वो? आपको लगता है मध्य प्रदेश का भी यही हाल करेंगे? मध्य प्रदेश को बचाना चाहिए नहीं बचाना चाहिए? कांग्रेस के हाथों नहीं जाने देना चाहिए ना, लूटने नहीं देना चाहिए ना, तबाही नहीं करने देनी चाहिए ना। कांग्रेस एक बार फिर MP को बीमारू बना देगी। मैं आपसे जानना चाहता हूं, क्या आप MP को फिर से बीमारू बनाना चाहते हो? मुझे पूरी ताकत से जवाब चाहिए। क्या MP को फिर से बीमारू बनाना चाहते हो? क्या आप MP के युवाओं के भविष्य को तबाह करना चाहते हो? क्या आप चाहते हैं कि MP के विकास का पैसा कांग्रेस नेता लूट ले? मेरे परिवारजनों, कांग्रेस के पास भविष्य की सोच ही नहीं बची है। कांग्रेस जंग लगा हुआ वो लोहा है जो बारिश में रखे रखे खत्म हो जाता है।